Hello dear students, welcome back on my YouTube channel. बच्चों, पहले वीडियो हमने देखा था किस तरीके से सिराजुद्दौला जो है, जो बंगाल का नवाब था, वो लॉर्ड क्लाइव से युद्ध में हार गया। युद्ध में हारने के बाद उसे क्या है, उसने एक संधि की जिसे अलीनगर की संधि बोला गया, जिसके अनुसार सरकार की जो अंग्रेजों की जो कई मांगें थी उनको सिराजुद्दौला के द्वारा स्वीकार कर लिया गया। यहाँ तक तो हमने पढ़ लिया था। आज हम पढ़ेंगे जो अगला हमारा टॉपिक है वो है प्लासी का युद्ध। जी हाँ, तो प्लासी का युद्ध क्या है, यहाँ पे सत्रह सौ सत्तावन में युद्ध हुआ। इसका कारण क्या था? उसका कारण ये था, देखिए अलीनगर की संधि के द्वारा आपको पता है अंग्रेजों को क्या है, कई अधिकार मिल गए थे, लेकिन अंग्रेज जो है वो लोभ के कारण उनको क्या है, क्योंकि वो एक व्यापारी थे और व्यापारी क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाने की कोशिश करते हैं। तो जो व्यापारी थे यानी जो अंग्रेज थे वो क्या करना चाहते थे, बंगाल पे पूरी तरीके से अपना शासन करना चाहते थे। क्या करना चाहते थे, बंगाल पूरी तरीके से अपना शासन करना चाहते थे। तो उन्होंने क्या किया, देखिए अब आगे हम पढ़ते हैं इसके बारे में। तो अलीनगर की संधि के द्वारा अंग्रेजों को बंगाल में अनेक सुविधाएं मिल गई थी, लेकिन वे समस्त बंगाल पर क्या करना चाहते थे, अधिकार। उसके लिए उन्होंने क्या कर दिया, तैयारियां भी प्रारंभ कर दी। इसके लिए क्या किया देखिए, उन्होंने सबसे पहले क्लाइव ने फ्रांसीसी बस्ती चंद्रनगर पर अधिकार कर लिया, ठीक है, और वहां पर जो नवाब था यानी सिराजुद्दौला वो कुछ नहीं कर सका। पहला काम उन्होंने यही किया, जो चंद्रनगर था उस पर अधिकार कर लिया, ठीक है, यहाँ तक तो बात ठीक है। उसके बाद क्या किया, जो लॉर्ड क्लाइव था उसने एक चाल चली। वो क्या चाल चली कि सिराजुद्दौला के जितने भी दुश्मन थे, अब दुश्मन कौन-कौन थे तो मैं आपको बता दूं कि आपको पता है कि उस जो सिराजुद्दौला के नवाब बनने से पहले कुछ जैसे सिराजुद्दौला की जो मौसी थी घसीटी बेगम, वो अपने पुत्र को राजा बनाना चाहती थी, और इसके साथ साथ मीर जाफर भी जो था वो भी राजा बनना चाहता। ये सब दुश्मन थे सिराजुद्दौला के। तो इन दुश्मनों को किस किस को, मीर जाफर, राय दुर्लभ, जगत सेठ, अमीर चंद, ठीक है, इन सबको क्या किया लॉर्ड क्लाइव ने, अपनी ओर मिला लिया, लोभ देकर के हम आपको क्या बना देंगे, इसका शासक बना देंगे। तो इस तरीके से गुप्त रूप से उन्होंने क्या किया, सिराजुद्दौला के विरुद्ध अपना षड्यंत्र स्टार्ट कर दिया, षड्यंत्र उन्होंने शुरू कर दिया। और धीरे धीरे क्या है, उन्होंने युद्ध करने की बात समझ में, और इससे क्या हुआ, जो राजा जो सिराजुद्दौला को बहुत ही नुकसान होगा। देखिए क्या करना है, उसके अनुसार सिराजुद्दौला को हटाकर मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाना जाना था। यानी कि क्लियर सी उन्होंने क्या किया, मीर जाफर को ये लालच दे दिया कि आप क्या करो, इस सिराजुद्दौला को यहाँ से मार दो और भगा दो, तो हम क्या करेंगे, आपको यहाँ का शासक बना देंगे। अब षड्यंत्र की रचना के बाद क्या है, युद्ध का बहाना खोजा जाने लगा। यानी कि फिर धीरे धीरे क्या है, युद्ध करने के तरीके ढूंढे गए। तो क्या है, जो अब क्या हुआ, नवाब पर अलीनगर की संधि भंग करने का आरोप लगाया गया। यानी कि जो अलीनगर की संधि के अनुसार अंग्रेजों को जो अधिकार मिले थे तो उन्होंने उनको तो लड़ाई तो करनी ही थी उनको युद्ध, क्योंकि उनको पता था कि अब जो सिराजुद्दौला है वो अंदर से कैसा हो चुका है, कमजोर हो चुका है। लेकिन ये बात बिल्कुल भी सिराजुद्दौला को ये बात बिल्कुल भी पता नहीं थी, वो सिर्फ षड्यंत्र चल रहा था। तो आरोप लगाते ही क्लाइव सेना मुर्शिदाबाद के लिए चढ़ पड़ी और उन्होंने क्या है, युद्ध की तैयारी शुरू कर दी। और क्या हुआ इसके बाद, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, कब की बात है ये, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को क्लाइव और नवाब की सेनाओं के बीच प्लासी के मैदान में युद्ध हुआ। तो ये जो प्लासी का युद्ध है, अब इसमें क्या हुआ, जो युद्ध हुआ तो नवाब के जो सेनापति था मीर जाफर, दुर्लभ राय और ये यार लतीफ़ खां, ये चुपचाप युद्ध का नज़ारा देखते रहे, यानी कि इसमें इन्होंने युद्ध में भाग नहीं लिया। तो सिंपल सी बात है, जो सिराजुद्दौला था बहुत कमज़ोर पड़ गया और क्या हुआ, फिर नवाब की क्या है, बुरी तरीके से हार हो गई, यानी सिराजुद्दौला हार गया। और फिर उसे मीर जाफर के जो पुत्र था जिसका नाम मीरन था, उसने उसको मार दिया। ठीक है, तो इस तरीके से सिराजुद्दौला की मृत्यु हो गई और हार गया सिराजुद्दौला। अब क्या हुआ इसके बाद देखिए, अब हम बात करें इस युद्ध की, तो ये युद्ध क्या था, देखिए सैनिक दृष्टि से प्लासी का युद्ध कोई महत्व नहीं था, यानी कि इसका कोई नहीं था, लेकिन राजनीतिक और आर्थिक दृष्टि से इस युद्ध का महत्व था। बंगाल का नया नवाब मीर जाफर अंग्रेजों के हाथों की कठपुतली बनकर रह गए, क्योंकि अंग्रेज भी यही चाहते थे कि जो भी शासक हो या तो हमारा शासन हो, अगर हमारा शासन ना हो तो जो भी राजा बने वो हमारे कहे में चले, हमारे मन मर्जी चले, जिससे हम जैसा व्यापार करना चाहें बंगाल के अंदर वैसा व्यापार करें। मैं आपको बता दूं कि बंगाल जो है सबसे बड़ा प्रांत था पहले, आज़ादी से पहले, और सबसे धनी प्रांत माना जाता था, इसीलिए अंग्रेजों की जो नज़र थी वो बंगाल पर थी। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ देखिए, बंगाल के राजनीतिक जीवन पर अंग्रेजों का अधिकार ही था ही। आर्थिक दृष्टि से ही प्लासी युद्ध के बाद बंगाल की लूट आरंभ होगी और अंग्रेजों ने क्या कर दिया, वहां पे लूट आरंभ कर दिया, अपने मन मर्जी वहां पे बिजनेस चलाने लगे वो लोग। उसके बाद क्या हुआ देखिए, मीर जाफर ने लगभग तीन करोड़ रुपए अंग्रेजों को दिए। देखिए शासन आने के बाद कितने रुपए दिए, तीन करोड़ रुपए मीर जाफर ने अंग्रेजों को दे दिए। बंगाल, बिहार और उड़ीसा कर मुक्त व्यापार का अधिकार दे दिया। ये बोल दिया कि आपको जहां जैसा, पहले जो बंगाल में जो बिहार था वो बंगाल में ही था, उड़ीसा भी, तो यहाँ पे क्या कर दिया कि आपको जहां पे भी शासन जैसा जैसा आपको व्यापार करना है अंग्रेजों को ये छूट दे दी। किसने, मीर जाफर ने। कंपनी को कलकत्ता के समीप चौबीस परगना की जमींदारी मिली। ठीक है, कलकत्ता में कंपनी को सिक्के ढालने का, यानी कि जो सिक्के चलाए गए कंपनी के, ठीक है, ये भी अधिकार दिए। इस प्रकार प्लासी के युद्ध के बाद कंपनी में कंपनी को बंगाल की सत्ता सौंप दी गई, यानी पूरी तरीके से जो अधिकार हो गया वो किसका हो गया, अंग्रेजों का। यहां तक तो बात ठीक थी। अब देखिए आगे क्या हुआ, आगे अब बात करते हैं बक्सर का युद्ध। अब बक्सर का युद्ध देखिए क्यों हुआ, ये सत्रह में हुआ था। इसमें क्या हुआ था, प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल का नवाब किसको बनाया गया, मीर जाफर को बनाया गया था। आपको पता है जो मीर जाफर था वो अंग्रेजों का चमचा था, यानी कि अंग्रेज के हाथ की कठपुतली कठपुतली था, यानी जो अंग्रेज बोलते वही काम वो करता था और अंग्रेजों को ऐसा ही शासक चाहिए था। नवाब का खजाना कंपनी और उसके कर्मचारियों को भेंट रिश्वत देने में खाली हो गया। धीरे धीरे क्या है, वो तो कंपनी वाले तो पैसे, सरकार जो थी वो ब्रिटिश सरकार वो अपने रिश्वत वगैरह इन सब में क्या है पूरा खजाना खाली कर दिया। कंपनी की मांग में निरंतर वृद्धि होती जा रही थी। कंपनी और उसके दलाल किसानों और दस्तकारों को लूट रहे थे। अब उन्होंने खुली छूट, क्योंकि उनका अधिकार हो गया था इस पर, उस किसानों को परेशान करने लगे, जितने भी व्यापारी थे उनको लूटने लगे, सब कुछ ये काम करने लगे। कंपनी को कम मूल्य, कम से कम मूल्य पर दस्तकारों को अपना सामान विक्रय करने के लिए विवश कर दीजिए। कंपनी बोलती थी आप जितने भी, यानी कम से कम मूल्य पर क्या करते, सामान खरीदते। इससे पहले कि मीर जाफर कोई कठिन कठिन निर्णय लेता, उससे पहले ही उसे गद्दी से हटाकर उसके दामाद मीर कासिम को बंगाल का नवाब बना दिया गया। यानी कि अगर मीर कासिम जब तक सोचता, मीर जाफर जब तक सोचता, उसका जो दामाद था मीर कासिम, अब उन्होंने अंग्रेजों ने उसको क्या है बंगाल का नया नवाब बना दिया। अब क्या था देखिए, मीर कासिम कंपनी पर अपनी निर्भरता को कम करना चाहता है। मीर जाफर भी चाहता था कि जो गलती उसके जो ससुर ने की थी, ठीक है, वो गलती वो खुद नहीं करना चाहता। यानी ससुर क्या था, वो अंग्रेजों की पूरी पूरी तरीके से क्या बन चुका था, कठपुतली बन चुका था। तो ये काम वो बिल्कुल भी नहीं करना चाहता था। उसने शक्ति संचय करना स्टार्ट कर दिया, यानी कि उसने क्या है, लोगों को इकट्ठा करना स्टार्ट कर दिया, जिससे क्या है वो अंग्रेजों से संघर्ष कर सके। उसने अंग्रेजों के वफादार अफसरों को नौकरी से हटा दिया, नया सैनिक संगठन खड़ा किया, व्यापारिक चुंगी के लिए भी समाप्त कर दी, जिससे कंपनी को नुकसान हुआ। परिणाम स्वरूप सत्रह ईस्वी में नवाब मीर कासिम और कंपनी के मध्य युद्ध हो गया और उसमें क्या हुआ, मीर कासिम क्या हो गया, हार गया। तो आपको याद रखना सत्रह में जो युद्ध हुआ उसमें किसकी पराजय हुई, मीर कासिम की। मीर कासिम भागकर अवध चला गया। यहां तक बात समझ में आ गई। उसके बाद क्या हुआ देखिए, अवध के जो नवाब थे उस टाइम पे, अवध के जो नवाब थे उस टाइम पे थे शुजाउद्दौला। कौन थे? वो भी अंग्रेजों से नाराज थे। मुगल सम्राट शाह आलम भी दिल्ली से भागकर अवध में ही निवास कर रहे थे। तो यहाँ पे कौन कौन इकट्ठे हो गए, मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम। ये तीनों ये तीनों क्या हो गए, फिर इकट्ठे हो गए और तीनों ने मिलकर बक्सर नामक युद्ध पर 23 अक्टूबर सत्रह को कंपनी की सेनाओं के साथ युद्ध किया गया। इसी युद्ध को बक्सर का युद्ध के नाम से जाना जाता है। मुगल सम्राट और दोनों नवाब युद्ध में पराजित हुए सत्रह में और शुजाउद्दौला शाह आलम ने क्लाइव के साथ संधियाँ कर ली। बात समझ में आ गई? यानी कि ये जो मीर कासिम था फिर से हार गया बक्सर के युद्ध में, और जो शाह आलम थे और शुजाउद्दौला थे उन्होंने क्या कर ली, संधि कर ली। इसके बाद क्या हुआ, तो बंगाल की जो बक्सर का युद्ध था उसके बाद अंग्रेजों के हाथ में ये जो सत्ता थी वो बंगाल की जो सत्ता थी वो पूरी तरीके से आ गई। अब देखिए अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ इलाहाबाद की क्या संधि हुई, इलाहाबाद की संधि से जाना जाता है। तो क्या है, अंग्रेजों ने अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में अवध के नवाब के साथ इलाहाबाद की संधि की। इसमें क्या क्या हुआ देखो, नंबर एक, इस संधि में जो डिस्कशन हुए वो क्या क्या हुए, अवध के नवाब से 50 लाख रुपए युद्ध के हर्जाने के रूप में लेकर अंग्रेजों से अवध राज्य लौटा देंगे, यानी कि 50 लाख रुपए दीजिए हम आपको आपका अवध राज्य लौटा देंगे, ये बात हुई। दूसरा क्या फैसला लिया गया, कड़ा और इलाहाबाद उसके आसपास का क्षेत्र अवध से पृथक कर मुगल बादशाह शाह आलम को दिया जाएगा, ये दूसरी बात हुई। ठीक है, और क्या हुआ यहाँ पे, चुनार का जो दुर्ग था, जो किला था, वो किसको मिलेगा, अंग्रेजों को मिलेगा। और फोर्थ पॉइंट था वो था अंग्रेजों के अवध की सीमाओं के भीतर बिना कर दिए व्यापार की सुविधा मिलेगी, ये था, यानी अवध में वो बिना टैक्स दिए क्या करेंगे, व्यापार करेंगे। ये जो पॉइंट थे वो किसके, तो ये जो पॉइंट थे वो कौन सी संधि के, इलाहाबाद की संधि के पॉइंट थे। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you.